नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी विद आकाश में। आज मैं आपके लिए Current Affairs से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाया हूँ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल स्टडी विद आकाश को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न, किस पड़ोसी देश ने अपना पहला उपग्रह नेपाली सैट सफलतापूर्वक लॉन्च किया? तो इसका सही आंसर है नेपाल। अब मैं आपको इसके बारे में कुछ बता दूं कि नेपाल ने जो अपना पहला नेपाली सैट उपग्रह उपग्रह लॉन्च किया है वो कहाँ से लॉन्च किया है? ये अमेरिका के वर्जीनिया से लॉन्च किया है और इसका वजन जो है 1.3 किलोग्राम है। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, किस महिला अंतरिक्ष यात्री द्वारा 328 दिन तक अंतरिक्ष में रहने का रिकॉर्ड बनाया जाएगा? तो इसका नाम है क्रिस्टीना कोच। ये पहली महिला होंगी जो इतने अधिक दिनों तक जो है अंतरिक्ष में रहेंगी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, हाल ही में भारत और किस देश की नौसेनाओं ने चार दिवसीय नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया है? तो इसका जो सही आंसर है वह वियतनाम है। और ये जो अभ्यास हो रहा है ये वियतनाम की कैम रना खाड़ी में हो रहा है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, भारतीय महिला ब्रिटेन की फेलो रॉयल सोसाइटी की सदस्य बनने वाली तीन सौ अट्ठावन वर्ष के इतिहास में पहली महिला बनी है। इनका नाम गगनदीप कंग है। मतलब बी जो है आपका सेकंड ऑप्शन ये सही है। और ये गगनदीप कंग जो है हरियाणा के फरीदाबाद से बिलोंग करती हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, किस यूनिवर्सिटी में एक स्टोर में 22 मिलियन वर्ष पुराने जानवर के जीवाश्म पाए गए हैं? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो पहला है ओहियो ओहियो यूनिवर्सिटी। और ये जो जीवाश्म है ये एक बहुत ही प्राचीन शेर के जैसे लगते हैं जिसका नाम सिम्बकुआ कुतोकाफ्रिया है, जो कि एक विशालकाय मांसाहारी जीव था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, दिल्ली मेट्रो को किस राज्य में स्थित रेवा मेगा और सौ रेवा मेगा सौर ऊर्जा परियोजना से बिजली मिलनी शुरू हो गई है? तो इसका जो सही आंसर है वह मध्य प्रदेश है। और मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि अभी जो इसको जो बिजली मिलने लगी है मेगा सौर ऊर्जा परियोजना से वो 27 मेगावाट है और ये बाद में जो है निन्यानबे मेगावाट हो जाएगी। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न, असद उमर ने किस देश के वित्त मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है? तो इसका जो सही आंसर है वो पाकिस्तान है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। 18 जुलाई से चीन में किस ई कॉमर्स कंपनी ने बिजनेस बंद करने की घोषणा की है? तो इसका जो सही आंसर है वो अमेजॉन है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, 19 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर वर्ल्ड लीवर डे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, अमेरिकी विदेश मंत्रालय ने किस देश के एफ सिक्सटीन पायलटों को प्रशिक्षण कर देने के लिए मंजूरी दे दी है? तो इसका जो सही आंसर है वो ताइवान है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you.